तो चलिए अब हम लोग इस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Arrange the following jumble words to make meaningful sentence. Arrange मतलब एक, अ, लगाइए, आ, इसको लगाइए। द फॉलोइंग, जो यहाँ पे following jumbled words, jumbled words मतलब कोई एक सेंटेंस है और उसके वर्ड को इधर उधर कर दिया गया। जम्बल्ड मतलब इधर उधर, ये शब्दों को इधर उधर करके लिखा गया। आप इसको अरेंज करिए, मतलब एक मीनिंगफुल सेंटेंस, ऐसा सेंटेंस बनाए जिसका एक मीनिंग निकलता हो, ठीक है। इसको अरेंज करना है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है of the Japan brave are very people, इसका कोई मीनिंग नहीं निकल रहा है। लेकिन जब हम इसको सजाते हैं यानी अरेंज करते हैं, द पीपल यानी कि यहाँ से देखिए the people of Japan are very brave यहाँ लिखा हुआ है। तो इन सारे शब्दों को ल-, हमें अरेंज करके मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। तो पहला है देखिए सिट नेवर दे आइडल, तो हम क्या लिखेंगे, they never sit idle, they never sit idle मतलब वे कभी भी बेकार नहीं बैठते। टाइम वैल्यू दे, तो ये अलग अलग लिखा है, इसको हम अरेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, दे दे वैल्यू टाइम, ठीक है, दे वैल्यू टाइम मतलब वे समय को महत्व देते हैं, ठीक है। Culture the love Japanese there, तो इसको हम अरेंज करेंगे, देखिए the Japanese love their culture, Japanese अपने, अ, कल्चर को बहुत प्यार करते हैं, ठीक है, अपना जो उनका नियम होता है, कल्चर होता है, संस्कृति होता है, उसे प्यार करते हैं। Customs and own they there have manners, तो इसको कैसे हम अरेंज करेंगे, देखिए they have their own customs and manners, उनका अपना, दे हैव देयर ओन, उनका अपना कस्टम, रीति रिवाज और व्यवहार होता है। Called is it rising land sun of the, जिसको लिखेंगे हम it is called the land of rising sun, इसे भा-, उगते हुए सूरज का, इसे उगते हुए सूरज का जमीन यानी भूमि कहा जाता है। It is called the land of rising sun, इसे उगते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, stone, rickshaw, cart, holiday, straw, carriage, in lantern, stove, spit, leather, ठीक है। तो इसका हमें यहाँ पर कुछ मीनिंग दिया गया और हमें इसका इससे मीनिंग को क्या करना है बच्चों, मैच करना है, ठीक है। इसके हमारे इसके मीनिंग को क्या करना है बच्चों, हमें मैच करना है, ठीक है। तो बच्चों हमको इसको क्या करना है, मैच करना है। स्टोन यानी पत्थर क्या होता है बच्चों, solid non metallic mineral matter rock, ठीक है। रॉक मतलब क्या होता है, पत्थर ही होता है एक तरह का, ठीक है। तो, अ, सॉलिड मतलब ठोस, नॉन मेटालिक मटेरियल होता है, क्या होता है, स्टोन। तो एच, ठीक है, वन में कहाँ लिखेंगे हम लोग, यहाँ पर आप इसको एच लिख सकते हैं, मतलब वन का मिलान किससे हुआ, एच से।
अब है रिक्शा। रिक्शा क्या है? Light two wheeled hooded vehicle, मतलब रिक्शा जो होता है वो दो पहिए का हुडेड व्हीकल है, ठीक है, क्या है? व्हीकल है चलाने वाला। तो टू का क्या हो जाएगा बच्चों? टू का हो जाएगा डी, आप यहाँ डी लिखेंगे। थर्ड कार्प। कार्प क्या है बच्चों? Fresh water fish often reared for food. तो थर्ड का कार्प जो है इसके सामने इसकी मीनिंग दी हुई है। फ्रेश वाटर फिश मतलब पाए जाने वाले पानी में मछली पाए जाने वाली एक फिश होती है, मछली होती है जो खाने के लिए भी यूज की जाती है। तो थर्ड का क्या होगा? सी ही होगा। फोर है हॉलिडे। हॉलिडे क्या होता है? पीरियड ऑफ रिक्रिएशन, इसका मीनिंग इससे होगा पीरियड ऑफ रिक्रिएशन, ठीक है, कुछ रिक्रिएशन करने के लिए हॉलिडे होता है, ठीक है। तो ये हो गया फोर का एफ। फाइव का है बच्चों जी, ठीक है, straw, dry cut stalks of grain used for packing etc, ठीक है। तो जो स्ट्रॉ होता है, जो भूसा होता है, वह ग्रेन अनाज का निकला हुआ स्ट्रॉ होता है। तो ये क्या हो गया? जी। फिफ्थ का क्या हो गया? जी। सिक्स का कैरेज। कैरेज क्या होता है बच्चों? Carrying part of a machine a vehicle. Carriage जो होता है वह किसी मशीन का कैरिंग पार्ट, मतलब किसी रिक्शे में अगर आगे कुछ लगा हुआ है उसको कैरी करने के लिए, खींचने के लिए, तो उस व्हीकल का वो कैरिंग जो पार्ट होता है उसे क्या कहते हैं बच्चों? कैरेज कहते हैं, ठीक है। तो सिक्स का, सिक्स का क्या हो जाएगा? बी। सिक्स का हो जाएगा आपका बी। सेवन, सेवन का क्या होगा बच्चों? लैंटर्न, ठीक है। Lamp with a transparent case protecting a flame, ठीक है। तो लैंप होता है, लैंटर्न जो होता है जिसे हम इंग्लिश हिंदी में लालटेन कहते हैं, लैंप होता है एक तरह का ट्रांसपेरेंट केस, और एक तरह की कागज या झिल्ली होती है ट्रांसपेरेंट, मतलब जिसमें आगे बाहर हम लोग देख सकते हैं, दिखता है उसमें, प्रोटेक्टिंग अ फ्लेम, और उस लैंटर्न के अंदर जो है फ्लेम, एक बत्ती जलती हुई रहती है। तो सेवन का क्या हो जाएगा? ए। एट स्टोव। स्टोव क्या होता है बच्चों? Closed apparatus burning fuel और यूजिंग इलेक्ट्रिसिटी फॉर हीटिंग और कूलिंग। तो स्टोव क्या होता है पता ही है, स्टोव खाना बनाने के लिए यूज होता है, बर्निंग फ्यूल जिसमें आ, हम किरासन तेल डालकर खाना पकाते हैं, या ऐसा कोई स्टोव होता है, गैस के स्टोव को भी हम स्टोव कर सकते हैं, उसमें भी आ, आ, जो होता है गैस होता है जो हीटिंग के लिए और कूलिंग के लिए यूज किया जाता है। एट का ई। नाइन स्पिट। स्पिट मतलब क्या होता है बच्चों? थूकना। Eject from the mouth saliva, मतलब मुंह से सलाइवा यानी थूक। सलाइवा को क्या कहते हैं बच्चों? थूक, मतलब मुंह से जो थूकते हैं उसे हम स्पिट कहते हैं। तो नाइन का क्या हो जाएगा बच्चों? जे। टेन लेदर। लेदर क्या होता है? लेदर होता है material made from the skin of an animals by tanning. तो लेदर जो होता है वह एक मटेरियल होता है जो एनिमल यानी जानवरों के स्किन, जानवरों के खाल से लेदर को बनाया जाता है। तो टेन का हो गया बच्चों आई।
देखिए बच्चों, यहाँ पर अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। Correct the C point two correct the spelling of the following words तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हैं जिसका स्पेलिंग गलत है, उसे हमें सही करके लिखना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे यहाँ गलत स्पेलिंग्स लिखी हुई है और यहाँ मैंने इसको सही स्पेलिंग करके लिखा हुआ है। तो माउंटेन की स्पेलिंग टी आई है, लेकिन माउंटेन का स्पेलिंग क्या होता है? M O U N T A I N S यहाँ आई ए है, लेकिन होता है ए आई यहाँ पे जो स्पेलिंग है, यह स्नो है। S N O W snow means बर्फ़। स्ट्रीम्स स्ट्रीम्स में ई ए होता है। यहाँ पे डबल ई है, लेकिन होता क्या है बच्चों? ई ए स्ट्रीम्स स्ट्रीम्स मतलब बहता हुआ पानी। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल में यहाँ डबल एल है, लेकिन क्या होता है बच्चों? सिंगल एल होता है beautiful R E D riding riding में ई नहीं होता है R I D I N G होता है, ठीक है? यानी कि राइडिंग करनी, घुड़सवारी करना राइडिंग करना। बाइक राइडिंग भी होता है, घुड़सवारी राइडिंग भी होता है। हैबिट्स मतलब आदत, इसमें डबल बी नहीं होता है, सिंगल बी होता है। हैबिट्स मीन्स आदत। ऑलवेज ऑलवेज का स्पेलिंग क्या होता है? A L W A Y S always means हमेशा। लेदर लेदर का जो होता है इंग्लिश हिंदी शब्द क्या होता है? चमड़ा, ठीक है? लेकिन इसमें ए नहीं दिया, लेदर का स्पेलिंग क्या होता है? L E A T H E R religion ठीक है? R E L I G I O N religion streets streets यहाँ पे स्ट्रीट्स दिया हुआ है। S T R double E T S streets cotton cotton मतलब सूती या रुई। सी ओ डबल टी होता है ओ एन ठीक है? और यहाँ पर देखिए रिलीजन में क्या किया है? R E L I G O N दिया है। सॉरी मैंने यहाँ पे आई भी लिख दिया है। वही मुझे लगा कि स्पेलिंग क्यों यहाँ पे सही है। तो यहाँ आई नहीं है जो किताब में दिया, और हम जो स्पेलिंग सुधार के लिखेंगे उसमें आई है, ठीक है? R E L I G I O N religion चलिए तो हमारा ये क्वेश्चन हो गया बच्चों। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। What are the people of following countries states called ठीक है? तो ये कह रहा है कि जो इस देश या इस राज्य के लोगों को क्या कहा जाता है? The people of India are called the Indians India के लोगों को क्या कहा जाता है बच्चों? Indians the people of China are called the Chinese ठीक है? चाइना के लोगों को Chinese the people of Germany are called the German क्या कहा जाता है जर्मनी के लोगों को? German the people of America are called the American the people of Bhutan Bhutan के लोगों को are called the Bhutanese The people living in Bihar are called the Bihari. The people of Nepal are called the Nepali. Nepal के लोगों को Nepali. The people living in Assam are called the Assamese. ठीक है, आसाम के लोगों को आसमीज कहा जाता है। The people of England are called the English. ठीक है, इंग्लैंड के लोगों को इंग्लिश कहा जाता है। The people living in Kashmir are called the Kashmiri. Kashmir के लोगों को कश्मीरी कहा जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, discuss the following in groups. Travelling is the best means of education. ठीक है, ट्रैवलिंग मीन्स यात्रा करना, एक तरह का बेस्ट मीन्स है, मतलब माध्यम है, एजुकेशन शिक्षा का बहुत ही अच्छा माध्यम है क्या, यात्रा करना। तो इस पे क्या करना बच्चों, आपको डिस्कस करना है, यानी डिस्कस मतलब बातचीत करना है। इसको प्रश्न को आपको लिखना नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कुछ बच्चे लिखना चाहते हैं तो मैंने इसे लिखा है, आपको मैं बताती हूँ इसके बारे में हम लोग क्या लिख सकते हैं। ट्रैवलिंग यानी यात्रा करने से हमें क्या फायदा होता है एजुकेशन के लिए। Travelling is the best means of education. ठीक है, तो शिक्षा का माध्यम जो है, यात्रा करना शिक्षा का बहुत ही अच्छा माध्यम है। Travelling means going from one place to other place. सबसे पहले ट्रैवलिंग का मतलब क्या होता है? ट्रैवलिंग का मतलब होता है going from one place to other place, मतलब एक जगह से दूसरे जगह जाना। Travelling teaches us so many things in life. यात्रा करने से हम जो है बहुत कुछ अपनी लाइफ में मतलब जिंदगी में सीखते हैं। We see many new things, हम बहुत सारी नई चीजें देखते हैं। We meet with different peoples, बहुत अलग अलग तरह के लोगों से मिलते हैं। ट्रैवलिंग इंक्रीजेज आवर नॉलेज, यात्रा करने से हमारा नॉलेज मतलब ज्ञान बढ़ता है। एंड न्यू थॉट्स और नए विचार, एंड न्यू आइडियाज और नए आइडिया और विचार जो है ग्रो अप इन अस, हमारे अंदर नया विचार नई सोच जो है वह बढ़ती है, मतलब ग्रो करती है, बढ़ती है। ठीक है, यात्रा करने से। तो हम ये इसका आंसर लिखना है तो इसका आंसर हम ये लिख सकते हैं। चलिए अब है बच्चों question, write a letter to your pen friend living in Japan describing him your visit to Rajgir. Also invite him to visit Rajgir, a place of historical and religious importance. ठीक है, तो कह रहा है कि आप एक चिट्ठी लिखिए अपने पेन फ्रेंड को। सबसे पहले जानिए कि पेन फ्रेंड किसे कहते हैं। पेन फ्रेंड जनरली उसे कहा जाता है जो विदेश में रहता है, जिसे आप देखे नहीं है, लेकिन आप पत्राचार यानी पत्र के माध्यम से एक दूसरे से अपना हालचाल पूछते हैं और बातें जो है पत्र के माध्यम से आप दोनों का हालचाल जानते हैं और कभी आप साक्षात मतलब कभी मिले नहीं है लेकिन एक दूसरे को जानते हैं।
तो Japan में जो रहता है आपको बताना है विजिट टू राजगीर कि आप राजगीर गए हैं, ठीक है, उसके बारे में उसको बताना है और उसे इनवाइट मतलब उसे इनवाइट करना है कि राजगीर चलने के लिए उसे न्योता देना है, इनवाइट करना है। Place of historical and religious importance, ठीक है, जो रिलीजियस इंपॉर्टेंस, हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है राजगीर का, उसके बारे में आपको उसको बताना है कि इसका प्राचीन महत्व क्या है, ठीक है, तो इसके बारे में हमें बताना है। तो इसके बारे में हम किस तरह से लेटर यानी कि पत्र लिखेंगे। तो देखिए पत्र लिखते समय पहले लिखेंगे टू, जिसको हम लेटर लिख रहे हैं। यहाँ पर जॉन मैंने लिखा है, मतलब आपको उसका नाम लिखना है कि फॉरेन के लोगों का नाम अलग तरह का होता है, तो यहाँ पे आप कोई भी नाम दूसरा लिख सकते हैं। और यहाँ डेट, यहाँ पे आपको तारीख लिखनी है। तो लेटर में हम क्या लिखेंगे, इस तरह से लिख सकते हैं, I received your letter a week ago, मुझे तुम्हारा पत्र एक हफ्ते पहले मिला। हाउ आर यू, तुम कैसे हो। I am fine here, मैं यहाँ अच्छा हूँ। ड्यूरिंग द विंटर हॉलीडेज, मतलब ठंडी की छुट्टियों में, आई हैड अ चांस, मुझे मौका मिला, टू विजिट मतलब विजिट करने का राजगीर, मतलब राजगीर जाने का मुझे मौका मिला विद माय अंकल, मेरे चाचा यानी अंकल के साथ। Rajgir is the place of historical and religious importance, ठीक है, राजगीर जो है वह हिस्टोरिकल मतलब प्राचीन और रिलीजियस इंपॉर्टेंस मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण प्राचीन एक आ, बना हुआ जगह है। Rajgir is an ancient city, ठीक है, राजगीर जो है बहुत ही पुरानी और प्राचीन सिटी है। And area in Nalanda district, और यह नालंदा डिस्ट्रिक्ट में हो आती है। In the Indian states of Bihar, मतलब इंडिया की, भारत का जो बिहार राज्य है उसकी नालंदा जिला में वह आता है। कौन? Rajgir. Rajgir natural scenery is very beautiful, Rajgir की जो प्राकृतिक सीनरी मतलब सुंदरता है बहुत ही सुंदर है। The electric swing is also nice thing to experience, वहां पे जो बिजली से चलने वाला झूला है उसे जो वह चीज जो है एक्सपीरियंस, उसको जरूर अनुभव करना बहुत ही अच्छा है। I want you to please visit my home, मैं चाहता हूं टू प्लीज तुम मेरे घर आओ, सून जल्दी, so that we would go to visit Rajgir, तुम मेरे घर जल्दी आओ ताकि हम लोग जाकर विजिट राजगीर जाकर वहां जा सकें, ठीक है। तो इस तरह से आप लेटर लिख सकते हैं। लेटर आप अपने विचार भी व्यक्त कर सकते हैं और अपने हिसाब से सब बच्चों का लेटर अलग-अलग भी हो सकता है, ठीक है। तो यह हो गया क्वेश्चन हमारा। अब देखिए इस क्वेश्चन के बाद ये जो एफ क्वेश्चन है ये मैंने करवा दिया आपको। अब है हमारा ट्रांसलेशन, ठीक है। क्या है बच्चों? ट्रांसलेशन। तो देखिए यहाँ पे हिंदी के सात वाक्य दिए जो हमें इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, ठीक है। इंग्लिश में हमें इसको लिखना है। तो देखिए यहाँ पर पहले हम पढ़ते हैं वाक्य, जापानी बहुत मेहनती होते हैं। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग? पहला, देखिए जी का पहला, यहाँ पर जी का पहला।
Japanese are very hard working ठीक है? तो जैपनीज क्या है? बहुत ही हार्ड वर्किंग होते हैं। Japanese are very hard working दूसरा क्वेश्चन है, वे कभी बेकार नहीं बैठते हैं। They never sit idle ठीक है? वे कभी बेकार नहीं बैठते हैं। सेकंड का सेकंड का they never sit idle third वे अपने देश से प्यार करते हैं। They love their country चौथा, वे अपने मेहमानों का आदर करते हैं। They respect their guest वे चाय पीने के शौकीन हैं। They are very fond of taking tea या ड्रिंकिंग टी भी लिख सकते हैं टेकिंग टी ठीक है? वह चाय पीने के बहुत शौकीन होते हैं। They are very fond शौकीन मतलब फंड मतलब शौकीन होते हैं, ठीक है? चलिए, आगे हम लोग बढ़ते हैं इसका क्वेश्चन का। फिर देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है बच्चों, वे लोग अच्छा खाना खाने के शौकीन हैं। तो इसका क्या हम लोग आंसर लिखेंगे? वे लोग अच्छा खाना खाने के शौकीन हैं। सिक्स नंबर तो सिक्स नंबर क्या होगा? They are fond of eating good food ठीक है? वे लोग अच्छा खाना खाने के शौकीन होते हैं या शौकीन हैं, दोनों का सेम होगा। सात, त्योहारों के अवसर पर वे अपने दोस्तों और संबंधियों को उपहार भेजते हैं। ठीक है? On the occasion of festival they give presents to their friends and relatives. Give यहाँ पर हो जाएगा देते हैं और सेंड अगर आप लिखते हैं सेंड, ठीक है, प्रेजेंट्स टू their भेज, सेंड्स मतलब भेजते हैं। तो on the occasion of festival, अवसर, ओकेजन मतलब अवसर, फेस्टिवल त्योहार, त्योहारों के अवसर पर वे उपहार अपने फ्रेंड यानी दोस्तों को एंड रिलेटिव संबंधी, रिलेटिव मतलब संबंधियों को भेजते हैं। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए बच्चों यहाँ पे translate the following sentences into your mother tongues. तो जिसका जो मदर टंग है उसमें इसको लिखना है, अनुवाद करना है। एक दो तीन चार पांच। पहला है Patna is a very old city, ठीक है, Patna is a very old city. तो पहला का ट्रांसलेशन क्या होगा? पटना एक बहुत पुराना शहर है। दूसरा, it was also called Azimabad, ठीक है, यह अजीमाबाद भी कहलाता है, ठीक है, यह कहलाता था, सॉरी कहलाता है नहीं, कहलाता था, वॉज है ना, वॉज का मतलब होता है था, देखिए वॉज, ठीक है, वॉज मीन्स था, यह अजीमाबाद भी कहलाता था या कहा जाता था। They are, there are many ancient and famous buildings in the city, ठीक है, इस शहर में कई प्राचीन और प्रसिद्ध इमारतें हैं, ठीक है, इस शहर में कई प्राचीन और प्रसिद्ध इमारतें हैं। एंशिएंट मतलब प्राचीन, फेमस मतलब प्रसिद्ध।
फोर्थ क्वेश्चन है बच्चों, it is the birth place of Guru Gobind Singh. It is the birth place of Guru Gobind Singh. Birth place मतलब जन्म स्थान। यह गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है। ठीक है, यह गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है। ठीक है, इट इज, इज मतलब है, it is birth place of Guru Gobind Singh. यह गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है। फिफ्थ है, Kumhrar park and Patna planetarium are worth seeing places. ठीक है, प्लेनेटेरियम मतलब तारा मंडल। ठीक है, आर वर्थ सीइंग प्लेसेस। ठीक है, कुम्हरार पार्क और पटना तारामंडल पटना में दर्शनीय स्थान है। ठीक है, वर्थ सीइंग प्लेसेस। ठीक है, दर्शनीय स्थान है मतलब वर्थ सीइंग प्लेसेस, देखने के लिए काफी दर्शनीय मतलब वर्थ सीइंग, सीइंग मतलब जो दर्शनीय होता है, जो दर्शन के लिए होता है। तो कुम्हरार पार्क और पटना तारामंडल पटना में दर्शनीय स्थान है। तो हमारा ये आज ये क्वेश्चन आंसर जो है Japan the rising of land sun का पूरा होता है। तो यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप इसको अच्छे से लिख सकते हैं, अपने कॉपी में जरूर नोट बनाइए। तो ठीक है, नेक्स्ट वीडियो क्लास में हम लोग मदर टेरेसा चैप्टर एट को पढ़ेंगे। चैप्टर एट मदर टेरेसा। अगर वीडियो पसंद आया हो आपको तो वीडियो को प्लीज जरूर लाइक करिए और कमेंट जरूर करिए कि आपको वीडियो कैसा लगा, और अपने क्लासमेट्स के साथ इसको जरूर शेयर कीजिए।